दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Covid 19 vaccine certificate में नाम, जन्मतिथि, मोबाइल नंबर, जेंडर या फ़ोटो आईडी में कुछ गलत हो गया है तो आप उसे ऑनलाइन घर बैठे मोबाइल से कैसे सही कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए। तो सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर टाइप करना है कोविन। कोविन टाइप करने के बाद सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर वाले वेबसाइट कोविन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद रजिस्टर साइन इन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है। यहाँ पर आपको वही मोबाइल नंबर इंटर करना है जो आप वैक्सीन लगवाते समय मोबाइल नंबर दिए थे। तो यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लेता हूँ। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद गेट ओ टी पी पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर सिक्स डिजिट का ओ टी पी आएगा, उसको यहाँ पर फिल कर देना है। ओ टी पी फिल करने के बाद वेरीफाई एंड प्रोसीड पर क्लिक करना है। उसके बाद थ्री लाइन पर क्लिक करना है। उसके बाद सपोर्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद सर्टिफिकेट करेक्शंस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पांच ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों पहला ऑप्शन यह है कि अगर आप name, age, gender, photo ID इनमें से किसी को भी चेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लिखा दिखाई दे रहा होगा important vaccine certificate can only be change one time, all change are permanent. इसका मतलब यह है कि दोस्तों अगर आप अपने सर्टिफिकेट में नेम को चेंज कर रहे हैं तो आप केवल एक बार ही नेम को चेंज कर सकते हैं। अगर आप डेट ऑफ बर्थ को चेंज करना चाहते हैं तो आप केवल एक ही बार अपने डेट ऑफ बर्थ को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको मेंबर को सेलेक्ट कर लेना है। अगर दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एक से अधिक लोग रजिस्टर होंगे तो उनका नाम यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ से नेम को आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लिखा दिखाई दे रहा होगा note, you can request up to two change maximum in ये सर्टिफिकेट। इसका मतलब यह है कि दोस्तों आप name, date of birth, gender, photo ID इन चारों में से किसी दो को ही आप चेंज कर सकते हैं।
अगर आप नेम को चेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करना है, यहाँ पर अपना नेम इंटर कर देना है। अगर आप डेट ऑफ बर्थ को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देना है। अगर आप जेंडर को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ से मेल फीमेल को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप फ़ोटो आईडी को चेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर अपना फ़ोटो आईडी नंबर डाल देना है। यहाँ पर आपको लिखा दिखाई दे रहा होगा change in vaccination certificates can take up to twenty four hours. इसका मतलब यह है कि दोस्तों आप जो अपने सर्टिफिकेट में करेक्शन कर रहे हैं वो 24 घंटे के अंदर अपडेट हो जाएगा। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही 24 घंटे के अंदर आपका सर्टिफिकेट अपडेट हो जाएगा। दोस्तों आप अपने सर्टिफिकेट में मोबाइल नंबर को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से मेंबर को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना न्यू मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। इंटर करने के बाद यहाँ पर टिक आउट कर देना है। टिक आउट करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने सर्टिफिकेट में सुधार कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।